बुड मॉनिंग विदिया अथिमित्रों मैं प्रेम विद्या मंदिल से दिपकसर कक्षा दस में पार्ट नमबर तीन में से हमने पहली विदी जो थी वो हमने देख लिती प्रतिविस्थापन विदी बराबर अब दूसरी विदी से हम देखते हैं तो दूसरी विदी है विलो और तीसरी जो है वो है वज्रगुणन विदी तो तीनों के तीन विदी से यहाँ पे जितने भी दो समीकरन दिये होंगे तो वो दोनों समीकरन का हम हल निकालेंगे तो तीनों के तीन समीकरन से सभी का अंसर एक समान आता है तो यहाँ पे पहली विदी से हमने जो तीन पॉइ कि क्या करना है जैसे हमको उदारन दिया है कि दो व्यक्तियों की आय का अनुपाद 9 अनुपाद साथ है और उनके खर्चों का अनुपाद 4 अनुपाद 3 है यदि प्रत्य व्यक्ति प्रती महिने में 2000 रुपे बचा लेता है तो उनकी मासिक आई ग्याल कीजिए तो यहाँ पर पहले समिकरन हम को बनाना पड़ेगा समिकरन बनाने के बाद हम उसमें विलोपन विधी का इस्तिमाल करेंगे तो अब समिकरन बनाने के लिए क्या करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर मासिक i जो लिखी है दो व्यक्तियों की तो उसमें से पहले व्यक्ति की 9x है और दूसरे की 7x है यह से आपको मानना पड़ेगा फिर उनकी खर्चा जो है वो एक में है 4y और 3y है तो उसके उपर से हमारा समिकरण बनेगा कि 9x-4y बराबर 2000 और 7x-3y बराबर 2000 यह दो समिकरण मिले हमको अब यह समिकरण मिल जाए उसके बाद आपको उसमें विलोपन विदी लगानी है या फिर विलोपन विदी का इस्तेमाल करना है अब विलोपन विदी में क्या करेंगे यहाँ पर दियार रखना है कि यहाँ पर 9x यानि कि चर जो है 9x है और यहाँ पर 7x है यहाँ पर माइनस 4y है और इधर माइनस 3y दिया हुआ है तो हमको दोनों में से कोई एक चर को यहाँ से विलोपन लोप करना है यानि कि दूर करना है कोई भी एक चर को दूर करेंगे जैसे कि X वाले पद को दूर करना हो या Y वाले चर को दूर करना है तो हम दोनों चर एक समान होने चाहिए यहाँ पे 4 Y है और यहाँ पे 3 Y तो दोनों एक समान है तो नहीं है यहाँ पे 9 X और 7 X दोनों एक समान नहीं है तो एक समान नहीं होंगे तो उनको एक समान बनाने पड़ेंगे तो यहाँ पे देखो यहाँ पे माइनस बारा वाय और माइनस बारा वाय यानि कि यह वाय वाले पद को समान बनाया कैसे समान बनाया तो चार को किसके साथ गुना किया तो बारा हुआ तो तीन के साथ और तीन को चार के साथ यानि कि पूरे समीकरण एक को तीन से गुणा करना पड़ेगा और समीकरण दो को चार से गुणा करना पड़ेगा तो लिख लिखा यहां पे कि y के गुणा को बहुत समान बनाने के लिए समीकरण 1 को 1 से तथा समीकरण 2 को 4 से गुणा कीजिए और समीकरण कैसा बनता है वो यहाँ पे लिखना है पूरे समीकरण को खली 4 y को नहीं पूरे समीकरण को तो 9 3 27 x माइनस 4 3 12 y और 2000 गुणा 3 इन तो 6000 होगा और समीकरण 2 को किसे गुणा करना है 4 से तो 7 28 x 4 3 या माइनस 12 y और 2000 गुणा 4 तो 8000 हुआ अब दोनों के देखना है कि दोनों की निशानी समान है तो क्या करना है समान है तो उसमें से गटाना है तो आगे वाले x और y को दोनों में से गटाना है और पीछे जो 8000 और 6000 है उस दो को भी गटाएंगे तो यहां पे क्या होगा y y तो चला जाएगा 28 x में से 27 x गए तो 1 x बचेगा और 8000 में से 6000 गए तो 2000 बचेगा अब यह जो x बराबर 2000 आया वो किसी समीकरण 1 या 2 में रखना है x की जगा पे 2000 तो उसके लिए हमको x की जगा पे 2000 रखेंगे तो y बराबर अंसर 4000 आएगा यहसे इसलिए यह समीकरण का हल मिल गया x भी मिल गया और y भी मिल गया तो समीकरण x बराबर यानि की x बराबर अंसर आया 2000 और y बराबर अंसर आया 4000 जाए तो ऐसे आपके वेक्तियों की मासिकाय ऐसा होगा बराबर तो जो विलोपन विदी है उसको क्या करना है तो विलोपन विदी में उसमें से कोई भी डोनों में से कोई एक चरका विलूप्त करना है यानि कि लोप करना है और फिर उसको जोड या गटाव जिसका लोप करन उसमें देखना है कि उसमें कैसा करना है यहां पर उसके चरण भी दिये है तो चरण जो है वो अच्छी तरह से समझ लेना और फिर उसके उपर से जैसे उदारन नंबर 12 दिया है तो 12 में भी उसी तरह करना है कि 2x प्लस 3y बराबर 8, 4x प्लस 6y बराबर 7 अब दोरों में से कौन से 4 को समान बनाना है तो समी करन एक को 2 से गुणा करना पड़ेगा दो से घुना करेंगे तो 4X प्लस 6Y बराबर 16 हो जाएगा और यहाँ पर 4X प्लस 6Y बराबर 7 है तो यहाँ पर 4X 4X कट हो जाएगा और Y वाला भी कट हो जाएगा तो यहाँ पर कुछ कुछ भी बचेगा नहीं इसलिए यह असत्य कथन है फिर उदारान नमबर 13 जो है वो आप बूप में देख देख के अच्छी तरह से लिख देना फिर है प्रशनावली 3.4 तो यह जो विलोपन विदी से पूरे प्रशनावली में विलोपन विदी का ही इस्तेमाल करना है फिर उसमें यह सब का आंसर आपको निकालना है तो प्रशनावली 3.4 वो आपको विलोपन विदी से ही करनी है एक बार विलोपन विदी का इस्तेमाल कर लिया तो फिर 3.4 पूरे सजितने भी प्रशना दिये होंगे वो सब भी प्रशनों में आपको विलोपन विदी का इस्तेमाल करना है तो प्रशनावली 3.4 वो आपको विलोपन विदी से करनी है और नॉटबुक में लिख देना है उसके आगे वाले जो उदारण है वो भी आपको नॉटबुक में लिख देना है बराबर तो उसके बाद हम वजरगुनन विदी का इस्तिमाल करेंगे तो यह प्रश्णा वाली जो है 3.4 वो विलोपन विदी से आप अच्छी तरह से लिख देना उसमें से एक प्रश्णा में आपको करके बताता हूँ वो उसमें थोड़ा ध्यान देना और समद लेना ओके यहां पर हमने एक प्रश्णा लिखा है कि विलोपन विदी का जिसमें पहला प्रश्णा है x प्लस y बराबर 5 और 2x माइनस 3y बराबर 4 दिया है हमको प्रश्णा में पहला जो है उसको समी करन नंबर 1 देंगे दूसरा जो है उसको समिकरन नमबर दो देंगे अब क्या करना है हमको यहाँ पे देखना है कि किसको हम दोनों में चर समान बनाए तो यहाँ पे एकस एकस वाले चर को हम समान बनाते तो समान बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा कि समिकरान एक को दो से गुणा करके समिकरान दो से गटाव करने पर क्या लिखा है समिकरान एक को दो से गुणा करना है एक को दो से गुणा करो और समिकरान दो से उसका गटाव करना है क्यों गटाव करना है क्योंकि यहाँ पे एकस वाला पद प्लस है ये भी X वाला पत प्लस है तो दोनों समान हो जिन तो उनका गटाव किया जाता है उतना याद रखना तो समीकरन एक को 2 से गुणा करो तो 2X प्लस 2Y बराबर 10 होगा और दूसरा समीकरन वैसा का वैसा लिपना है अब यहाँ पे क्या करना है गटाव करना है तो यहाँ पे माइनस यह माइनस है तो यहाँ प्लस हो जाएगा और यहाँ पे माइनस होगा तो 2X 2X कट हो जाएगा यहाँ पे 2 और 3 तो 5Y 10 में से 4 गए तो 6 तो Y बराबर अंसर आएगा 6 बटे में 5 उसको number 3 देना है अब समीकरन number 3 जो है उसको किसमें रखना है समीकरन number 2 में तो समीकरन number 3 को किसमें रखना है 2 में रखेंगे तो 2 में रखेंगे तो समीकरन 2 हमारा था कि 2x-3y बराबर 4 था उसमें हमने y की जगा पे क्या रखा 6 बटे में 5 y बराबर क्या था 6 बटे 5 था तो y की जगा पे 6 बटे 5 रखा तो यहाँ पे 2x का 2x 6 गुणा 3 तो 18 बटे में 5 हुआ यहाँ पे बराबर 4 का 4 अब 5 लसलेंगे तो 5 दूनी हो जाएगा 10x माइनस 18 और 5 चौब 20 बराबर अब यह 18 जाएगा इस तरफ यानिकी वो प्लस हो जाएगा तो 10x बराबर 20 प्लस 18 तो x बराबर क्या होगा 38 बटे में 10 बाघ होगा तो 19 बटे में 5 तो हमारा आंसर आपको लिखना कैसे है x और y में x बराबर 19 बटे 5 और y बराबर 6 बटे में 5 तो इसी तरह से आपको सारे प्रश्णों का हल इसी रिती से निकालना है 3.4 प्रश्णावली में तो जैसे दिया है ये उदारान या फिर ये प्रश्णा करके दिया है समझ में नया है तो फिर से इसको रिपीट करके भी देख सकते हो आप और इसको सासा मत सकते हो और इसके उपर से आपको प्रशना वाले 3.4 करने ओके, थैंक यू